सब को नमस्कार दिल्ली में अभी तक के जितने पिछले दो तीन महीने सारे मिला के करोना के जितने मरीज हुए उनकी संख्या लगबग एक लाख पहुँच गई है लेकिन एक लाख से घबराने के जुरूरत नहीं है इन में से लगबग 72,000 मरीज ठीक हो गए है दिल्ली में ठीक होने वालों की प्रतिशत 72 प्रतिशत हो गई है जो कि बहुत बड़ी है तो इसका मतलब लोग बिमार तो हो रहे हैं लेकिन साथ-साथ ठीक होते जा रहे हैं करोना की स्थिती में और अधिक सुधार हुआ है जैसे जून के महीने में जब हम टेस्ट किया करते थे सौ लोगों के टेस्ट करते थे तो उसमें से 35 लोग करोना के मरीज निकल के आते थे अब दिल्ली में हम सौ लोगों के टेस्ट करते हैं तो वो किवल उसमें 11 लोग ही मरीज निकल के आते हैं तो एक तरह से इसको positivity ratio कहते हैं इस तरह से इसमें सुधार हुआ दिल्ली में अब रोज 20 से 24,000 के बीच में टेस्ट हो रहे हैं और अभी-भी में देख रहा था एप के उपर दिल्ली में इस टाइम करोना के 15,000 के करीब बेड हैं टोटल और उसमें से केवल 51,000 बेड पे पेशेंट मरीज हैं तो अस्पतालों में जितने अस्पताल हैं सारे अस्पतालों में मिलाके केवल 51,000 मरीज हैं पिछले हफ़ते दिल्ली के अस्पतालों में बासट सो मरीज थे करोना के आज कम होके एक हफ़ते में एकक्यावन सो मरीज रह गए तो अस्पतालों में मरीजों की संख्यट कम हो रही है मरीज ठीक हो के घर जा रही है और इस टाइम दिल्ली में लोगों को ना टस्टिंग sino कोई समस्या हो रही है और Tamam बेड्स की कोई समस्या है, बेड्स भी असानी से मिल रहे हैं, बेड्स को लेके कोई अफरात अफरी नहीं है, एप के उपर आप देख सकते हैं कि कितने बेड्स कहां खाली हैं, जादा लोग जो हैं, उनका घरों में जैसे आज 25,000 अभी टोटल आज दिल्ली में मरीज हैं, कर लोग्रेम, हर घर में हम ओक्सीमीटर पहुचाते हैं, वो बहुत सफल हुआ है, और लोग घरों के अंदर ही ठीक हो रहे हैं, मौत का रेशो भी कम हुआ है, एक दिन जून के महीने में ऐसा आया था जब 700 से जादा मौत हो गई थी, आज दिल्ली में 55, 55, 60 के आसपास मौत ह हो रही है, और भी कम करनी है, लेकिन पहले के मुकाबले आधी मौत हो गई है, पिछले हफ़ते हम लोगों ने प्लाजमा बैंक शुरू किया था, देश का पहला करोना प्लाजमा बैंक, जब तक करोना की वैक्सिन नहीं आ जाती, तब तक करोना का इलाज नहीं है, लेकिन तब तक प्लाज्मा जो है, प्लाज्मा के जो ट्राइल किये गए दिल्ली में, ट्राइल के जो नतीजे आये, वो नतीजे ये दिखाते हैं कि प्लाज्मा से लोगों को करूना में मदद मिलती है। जो moderate patient हैं, वो severe होने से बचते हैं, उनकी स्थिती सुधर जाती है। मौत के उपर कंट्रोल करने में मदद मिलती है तो पिछले हफ़ते हम लोगों ने देश का पहला प्लाजमा बैंक बनाया था अभी तक दिल्ली में प्लाजमा लेने वालों की अफरा तफरी मची हुई थी क्योंकि किसी को पता नहीं था प्लाजमा चाहिए तो कहां जाएं अब वो अफरा तफरी कम हुई है पिछले कुछ दिनों के अंदर लोग सब को पता है अब आई एल बीएस जा सकते हैं आई एल बीएस में प्लाजमा मिल रहा है पिछले हफ़ते चार-पांच दिन द्रिस्पतवार को ये प्लाजमा बैंक शुरू हुआ था पिछले चार-पांच दिन में जितनी डिमांड है प्लाजमा की वो बहुत जादा है और जो सप्लाई है वो बहुत कम है मतलब प्लाजमा डोनेट करने वालों के संख्या कम है प्लाजमा की मांग करने वालों के संख्या जादा है तो अगर प्लाजमा डोनेट करने वालों की संख्या नहीं बढ़ी जल्दी से तो थोड़े दिन में जो स्टॉक में प्लाजमा इनके पास पड़ा हुआ है वो सारा खतम हो जाएगा तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है हाद जोड़के कि ज्यादा से ज्यादा लोग सामने आएं और प्लाजमा डोनेट करें इसमें घबराने की बिल्कुल कोई बात नहीं है कोई कमजोरी नहीं आएगी किसी तरह का कोई दर्द नहीं होगा आपके आने जाने का पूरी विवस्था हम लोग कर रहे हैं कोई भी कुछ लोगों ने ये कहा जी अगर हम दुबारा करोना के अस्पिताल में जाएंगे अपने साथ अगर किसी को लेके जाएंगे उनको करोना जाएगा हमने प्लाजमा बैंक आई एल बीस में बनाया है